औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात दहम, यूनिट नंबर टू, मौज़ूआती मुतालिया, सबक नंबर दो, सब्र शुक्र हमारी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी, लेक्चर नंबर सिक्स। स्टूडेंट्स, हमारा सवाल नंबर तीन है, शुक्र के लुग़वी मायने क्या हैं और शुक्र अदा करने के तरीके कितने हैं और कौन कौन से हैं। यानी शुक्र के लुग़वी मायने और शुक्र अदा करने के तरीके बयान करें। सवाल नंबर हमारा आज का तीन है। आइए सबक की तरफ चलते हैं। नंबर वन, शुक्र का लफ्ज़ी मायने। शुक्र अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके बेशुमार मायने हैं जो कि यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं। आइए इसको देखते हैं। नंबर एक, किसी की अनायत पर उसकी तारीफ़ करना। नंबर दो, उसका शुक्रिया अदा करना। नंबर तीन, जज्बा शुक्रगुजारी। नंबर चार, जज्बा इजहार इजहार एहसानमंदी। नंबर पाँच, यानी जानवर को थोड़ा चारा मिलने पर भी वो तरोताज़ा हो, खुश हो और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो खुराक जो दे, फल दे, दूध दे। ठीक है, इसको आम मफहूम में इस तरह से बयान करते हैं, यानी अगर कोई थोड़ा सा भी कोई काम करे तो उसकी मुकम्मल कदर की जाए, उसका एहसान माना जाए और उसका शुक्रिया अदा किया जाए। ये शुक्र के मायने हैं। तारीफ़ करना किसी की अनायत पर, यानी अगर किसी ने कुछ अनायत किया तो उसकी तारीफ़ करना, उसका शुक्रिया अदा करना, जज्बा शुक्रगुजारी, इजहार एहसानमंदी, और अगर किसी ने कोई कोई थोड़ा सा भी काम किया है तो आप जो हैं वो उसका उसकी कदर करें और उसका भरपूर जो है वो शुक्रिया अदा करें। आइए जी, दूसरी हेडिंग है हमारी, शुक्र का इस्तिलाही मायने क्या है। इस्तिलाही मफहूम, किसी के एहसान पर उसकी तारीफ़ करना, उसका शुक्रिया अदा करना, उसका एहसान मानना और उसका इजहार करना शुक्र का इस्तिलाही मायने है, इस्तिलाही मफहूम है। नंबर तीन पे है जी शुक्र का इस्लामी मफहूम। हमारा मज़हब शुक्र के बारे में क्या फरमाता है, शुक्र का इस्लामी मफहूम क्या है। जी, अल्लाह ताला के एहसानात और उसकी नेमतों की कदर जानकर उसके अहकाम की अताअत करना, उसकी फर्माबरदारी करना इस्लाम में शुक्र है। दोबारा से रिपीट कर रही हूँ, अल्लाह के एहसानात को और उसकी नेमतों की कदर करना, जो अल्लाह ने आप पर एहसानात किए हैं, जो नेमतें दी हैं, उसकी कदर करें, उसका एहसान मानें।
और एहसान मानकर उसके अहकाम की अतात करें। जो अल्लाह ने अहकामात नाजिल किए हैं हमारे लिए, उसकी आपने क्या करनी है, अतात करनी है। और दिली फर्मा बरदारी, यानी दिल से आपने उसको तस्लीम करना है और उस पर अमल करना है, तो गोया इस्लाम में ये शुक्र है। आप अल्लाह की नेमतों का, उसके अहकामात पर अगर अमल करते हैं, उसके अतात करते हैं, तो आपने गोया शुक्र का जो है रवैया इख्तियार किया है, आपने जो है शुक्र को अपनाया है। शुक्र को देखते हैं कुरान पाक की रोशनी में। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया, लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम। तर्जुमा है, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो तुम्हें और ज़्यादा दिया जाएगा। इस आयत से ये मालूम हुआ कि शुक्र जो है वो रिज़्क में इजाफ़े का बाइस है। अगर अल्लाह ताला हमें देता है, नवाजता है, थोड़ा नवाजता है, और अगर हम उस पर शुक्र अदा करते हैं अल्लाह ताला के नेमतों का, उसके एहसानात का और उसके अहकाम को, उसके अहकामात की अतात भी करते हैं, तो अल्लाह ताला जो है वो क्या करता है, अल्लाह ताला शुक्र के बदले में हमारे रिज़्क में जो है मज़ीद इजाफ़ा फ़रमा देता है। नंबर दो पे है, अल्लाह ताला ने फरमाया वशकुरूली वला तकफुरून, और तुम मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री ना करना। अल्लाह ताला कुरान पाक में ख़ुद फरमा रहे हैं कि तुम मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री ना करना। जो शुक्र करेगा अल्लाह ताला उसको मज़ीद नेमतों से नवाजेगा, और जो नाशुक्री करेगा तो फिर अल्लाह ताला जो है उससे नाराज़ होगा और उसके रिज़्क में भी कमी आएगी, बजाय कि शुक्रगुजारी के करे और बरकत ले। और ये कि अगर जो है नाशुक्री करे तो उस उसके जो है वो रिज़्क में कमी का ये चीज़ उसको बाइस बनेगी कि उसके रिज़्क में जो है वो घाटा पड़ेगा। इसके अलावा भी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि तर्जुमा मैं आपके सामने अर्ज़ कर रही हूँ कि अगर तुम अल्लाह की इबादत करते हो तो उसकी नेमतों का शुक्र अदा करो। बेशुमार और भी कुरान आयात हैं, तो मैंने कुछ यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। उसके बाद जो है नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है हदीस मुबारक है, शुक्र हदीस मुबारक की रोशनी में। तो हदीस मुबारक में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को क्या वसीयत फ़रमाई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें आप बताइए कि हम कौन सा ऐसा माल जमा करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़िक्र करने वाला दिल और शुक्र करने वाली ज़ुबान, ये ऐसा माल है जिसे आप जमा करोगे तो ना सिर्फ ये कि आपकी जो है दुनिया बेहतर होगी बल्कि आपकी आखिरत भी इससे बेहतर होगी। तो फरमाया कि शुक्र करने वाला जो है वो दिल और ज़िक्र करने वाली ज़ुबान जो है इससे बेहतरीन जमा किया हुआ माल और कोई नहीं है।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वसीयत फ़रमाई और वसीयत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें एक दुआ दी, दुआ वसीयत की। वो और वो क्या थी? ए अल्लाह, अपने ज़िक्र, नेमत पर शुक्र और अच्छी इबादत करने पर मेरी मदद फरमा। तीन चीज़ चीज़ें जो हैं वो इसमें बयान की गई हैं। नंबर एक पे है अल्लाह का ज़िक्र, उसकी नेमत पर शुक्र और अच्छी इबादत करने पर अल्लाह की मदद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ को इस दुआ की नसीहत फरमाई थी। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी हेडिंग हेडिंग नंबर सिक्स है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा इबादत करते थे, इबादत गुज़ार थे। कसरत क़याम की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक जो थे वो सूज गए। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप क्यों इतनी ज़्यादा इबादत करते हैं जबकि अल्लाह ताला ने आपके तमाम गुनाहों को बख्श दिया है, तो इसके बावजूद भी आप अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा इबादत करते हैं, तो आप ऐसा क्यों करते हैं? आप आप हालांकि आपके अपने पाँव भी इस चीज़ से जो है वो सूजन में हैं और वर्म आ गया है उनमें, तो इसकी क्या वजह है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफ़ला अकूना अब्दन शकूरा, कि ए आयशा, क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूँ? आपने जवाब में ये फरमाया कि क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूँ। देखें, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी ख्वाहिश थी कि वो भी अल्लाह ताला का सबसे ज़्यादा आबिद और सबसे ज़्यादा शाकिर बंदा बने। तो हमें भी चाहिए कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर अमल करते हुए अल्लाह की बहुत ज़्यादा इबादत करें और अल्लाह की एक एक नेमत का शुक्र अदा करें, ताकि हम भी, हमारा शुमार भी आबिदीन में और शाकिरीन में हो। नेक्स्ट है जी हेडिंग नंबर सेवन है शुक्र के तरीके। अब अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतें दी हैं, हमारे ऊपर एहसानात है। अगर हम ख़ुद को देखें, अपना मुवाज़ना करें, तो अल्लाह ताला ने हमें आँख, नाक, पैर, कान, दीगर जिस्मानी अज़ा दिए हैं जो कि हम रोज़मर्रा इस्तेमाल करते हैं, और लेकिन हम उनके इस्तेमाल पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करते। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिस्मानी, कई जिस्मानी अज़ा से महरूम हैं। किसी के पास आँख नहीं है तो किसी के पास नाक नहीं है, किसी के पास कान नहीं है, किसी के पास टांग नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी वो अल्लाह ताला के बेहद शुक्रगुज़ार हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें इन तमाम नेमतों से नवाजा है, तो हमें भी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार बंदा बनने की कोशिश करें। तो हम किस तरह से अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार बंदा बन सकते हैं, क्या तरीके इख्तियार कर सकते हैं, कैसे हम अल्लाह ताला के एहसानात का शुक्रिया अदा कर सकते हैं, तो उसके लिए अल्लाह ताला ने हमें जो है वो तीन तरीके जो हैं वो बताए हैं। नंबर वन, शुक्र अदा करने के तीन तरीके हैं। नंबर वन, कौली शुक्र। कौली शुक्र से मुराद ज़ुबान से शुक्र अदा करना, इजहार तशक्कुर, यानी अगर आप पर किसी ने कोई एहसान किया है तो आप ज़ुबान से उसका शुक्रिया अदा करें कि मैं बेहद आपका मशकूर हूँ, आपने मेरा इस मसला, इस मसले को सॉल्व किया या आपने इसको हल कर दिया। ज़ुबान से आप बाकायदा इजहार करें आप उस बंदे के एहसान का, अगर किसी ने आप पर कोई एहसान किया, आपकी मदद की है, आपकी कोई तकलीफ़ दूर की है, तो आप उसको जो है एहसान मानें और आप उसका शुक्रिया अदा करें। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया कि जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता तो वो मेरा भी शुक्रिया अदा नहीं करता। तो अगर आप बंदों का शुक्रिया अदा करते हैं तो गोया आपने अल्लाह ताला का भी शुक्रिया अदा कर दिया, अल्लाह की नेमतों का, उसके अहकामात का भी शुक्रिया अदा कर दिया। अगर आप किसी बंदे की जो है मदद पर आप अगर उसका शुक्रिया अदा करते हैं तो। उसके बाद है कौली शुक्र के बाद है कल्बी शुक्र। कल्बी शुक्र से मुराद है जी दिल से अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना, ना सिर्फ ज़ुबान बल्कि आपने दिल से भी अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करना है। उसके बाद है फ़ेली शुक्र। फ़ेली मतलब फ़ेल से है और फ़ेल मतलब अमल, अमली तौर पर आप अल्लाह ताला का शुक्रिया कैसे अदा कर सकते हैं। इसकी थोड़ी सी मैंने मुख्तसर सी डिटेल लिखी है, आइए उसकी तरफ चलते हैं। नंबर एक, कौली शुक्र, ज़ुबान से कलमात तशक्कुर यानी शुक्रिया के अल्फाज अदा करना, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आप जो है वो आ, शुक्रिया के ये अल्फाज हैं और आप जो है ये कह सकते हैं अगर आपके साथ किसी ने कोई नेकी या कोई भलाई की हो, आप इसका इजहार करें बाकायदा, ताकि अगले बंदे को भी पता हो और उसमें और नेकी और भलाई का जज्बा पैदा हो कि मेरा इस काम पर मुझे इतना सराहा गया है, मेरी इतनी तारीफ़ की गई है, मुझे शुक्रिया कहा गया है, तो उसमें नेक्स्ट अगले आगे भी उसमें जो है वो ये खूबी पैदा होगी कि वो दूसरे लोगों का भी ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो काम करे, उनकी मदद करे, उनकी हेल्प करे, ताकि दूसरे लोग, ये एक तरीका है ना कि हमने जो है वो एक, अगर हम शुक्रिया अदा करेंगे, आप अगर शुक्रिया अदा करेंगे, आप अगर किसी की मदद करेंगे, आपको कोई शुक्रिया अदा करे तो आपको भी बहुत अच्छा इस तरह फ़ील होगा। तो आपने अपनी ज़ुबान का जो है वो इस्तेमाल लाज़मी करना है किसी के एहसान पर। अगर आपने किसी किसी ने आप पर कोई एहसान किया तो आपने लाज़मी उसका ज़ुबान से शुक्रिया अदा करना है। नंबर दो है जी कल्बी शुक्र जो है, दिल में अल्लाह की अज़मत और अपनी अतात व बंदगी का एहसास। अल्लाह की अज़मत, अल्लाह की बड़ाई का दिल में एहसास करें कि अल्लाह ताला किस कदर बुज़ुर्गी वाला है, अज़मत वाला है, किस कदर अल्लाह ताला ने हमें इनामात से नवाजा है, किस कदर हमारे ऊपर नेमतें हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों का शुमार करना चाहो तो तुम हरगिज़ शुमार नहीं कर सकते, यानी अल्लाह की नेमतों को अगर तुम गिनना चाहो तो बिल्कुल नहीं गिन सकते। और यह हकीकत है, इस कदर अल्लाह ताला के हमारे ऊपर एहसानात है, इस कदर अल्लाह ताला के हमारे हमारे ऊपर नेमतें हैं, उसकी रहमतें हैं और उनका नज़ूल है कि हम उनका शुमार करना चाहें तो हम हरगिज़ उनका शुमार नहीं कर सकते, हमारे बस में नहीं है ये। और अल्लाह ताला ने इस कदर हमारे ऊपर जो है वो नेमतें हमें हमारे ऊपर नाजिल फरमाई हैं, हमें अता की हैं। और कल्बी शुक्र ये है कि दिल में अल्लाह की अज़मत और अपनी अतात व बंदगी का एहसास हो कि हमने जो है वो अल्लाह की अज़मत, उसकी नेमतों और उसके एहसानों को जो है वो ना सिर्फ हमने जो है उसकी अतात करनी है बल्कि उसके बदले में हमने अल्लाह की बहुत ज़्यादा इबादत भी करनी है। फ़ेली शुक्र।
फ़ेली शुक्र है अपने अमल से अल्लाह ताला के अहकाम की बजावरी और अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर देना, यानी अपने अमल से अल्लाह के अहकाम। अब अल्लाह ताला के अहकामात के अल्लाह ताला के बहुत सारे अहकामात हैं, उसमें अल्लाह ताला ने देखें आपको जो है अल्लाह के सबसे ज़्यादा अहकामात आप पर जो फ़राइज़ हैं वो हैं। आपको अल्लाह ताला ने बेशुमार जो है आप पर चीज़ें फ़र्ज़ की हैं, नमाज़ फ़र्ज़ की है, रोज़ा फ़र्ज़ किया है, हज अगर आप साहिब इस्तिताअत हैं और ज़कात अगर आप साहिब इस्तिताअत हैं तो आप अमली तौर पर ये काम करके दिखाएं। देखें आप नमाज़ पढ़ें, अमली तौर पर ये अल्लाह ताला का जो है वो शुक्र अदा करना है, उसकी नेमतों का शुक्र अदा करना है। आप नमाज़ के ज़रिए कर सकते हैं, आप रोज़े के ज़रिए कर सकते हैं, आप जो है वो हज अदा करके, हज बदनी इबादत है, माली इबादत है, अगर आपके पास माल है, आपके पास इस्तिताअत है तो आप ये काम भी करें। और ज़कात ज़कात भी आप अदा करें अगर आप इसके हकदार हैं, आपको लगता है कि ज़कात आप पर फ़र्ज़ है तो ये आप अमली तौर पर ये काम करें और जब आप ये काम करेंगे तो आप अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदे बन सकते हैं, अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदे होंगे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि हमने इंसान को सीधा रास्ता दिखा दिया है, हमने इंसान को रास्ता बता दिया है। अब वो चाहे तो अल्लाह ताला का उस रास्ते पर चलकर, चाहे तो वो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बन जाए या चाहे तो वो ना शुक्रा बन जाए। ये इंसान के अपने ऊपर है, ये इंसान की अपनी मर्ज़ी है कि वो कौन सा रास्ता इख्तियार करता है। तो डियर स्टूडेंट्स, फ़ेली शुक्र में जो है हमने ना सिर्फ अपने अल्लाह ताला ने जो हमारे ऊपर अहकामात नाजिल किए हैं उन पर अमल करना है, बल्कि उसके साथ साथ हमने अपने आप को अल्लाह ताला के सुपुर्द भी करना है कि हम टोटली अल्लाह ताला के बंदे हैं, अल्लाह ताला के सुपुर्द हैं। अल्लाह ताला जो है जो चाहे हमारे साथ करे और बिल्कुल ऐसा हो सकता है और अल्लाह ताला ऐसा कर सकता है। हमारा किसी चीज़ में कुछ इख्तियार नहीं है, हम अपने अपने ऊपर तो अपनी किसी चीज़, इतनी सी चीज़ के ऊपर भी हम इख्तियार नहीं रखते हैं। सारा इख्तियार अल्लाह ताला का है, सारी बादशाही अल्लाह ताला की है, सारी बुज़ुर्गी अल्लाह ताला की है। हम सिर्फ एक अच्छा बंदा बन सकते हैं और हमें इसकी कोशिश करनी चाहिए कि हम ना सिर्फ आबिद बल्कि हम अल्लाह ताला के शाकिर बंदे भी बने। आबिद मतलब इबादत गुजार बंदा और शाकिर मतलब शुक्र करने वाला बंदा बने। नेक्स्ट है हमारे शुक्र अम्बिया अलैहिस्सलाम का शेवा। अल्लाह ताला ने तकरीबन एक लाख चौबीस हज़ार पैगंबर भेजे। सबसे पहले हज़रत आदम थे और सबसे लास्ट में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने क़ससुल अंबिया में भी देखा होगा, क़ससुल अंबिया, अंबिया के किस्से कहानियाँ, ठीक है। क़ससुल अंबिया में भी इसके अलावा आपने बेशुमार, जब से आप आ, ये स्टडी करते आ रहे हैं स्टार्ट से, छोटी छोटी कहानियाँ, छोटे छोटे किस्से, छोटे छोटे वाक़यात आप सुनते हैं अपने बड़ों से, बुज़ुर्गों से, आप अपनी बुक में भी स्टडी करते हैं तो आपको पता होगा कि किस कदर पैगम्बरों को अल्लाह ताला ने आज़माया, किस कदर उनकी आजमाइश की अल्लाह ताला ने। लेकिन उन्होंने हर हाल में हर मौके पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और वो अल्लाह के महबूब बंदे बनते गए। उन पर भी बहुत ज़्यादा आजमाइशें आई, हाँ, माल की आजमाइश, औलाद की आजमाइश, हर तरह की उन पर आजमाइश आई, लेकिन अल्लाह ताला का उन्होंने हर हाल में शुक्रिया अदा किया, सब्र किया, तो अल्लाह ताला ने जो है उनको इस कदर अहम मरातब पर जो है वो फ़ाइज़ किया। ये आप लोग भी जानते हैं कि किस कदर उनके बड़े मर्तबे हैं और मरातिब हैं। तो इसमें कुछ अम्बिया कराम हैं उनके बारे में बताया गया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बताया गया कि कुरान पाक में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक हमने इनको शुक्र गुजार बंदा पाया, यानी कि बेशक वो बहुत ही शुक्रगुजार बंदे थे।
इसी तरह जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि इब्राहीम अल्लाह ताला की नेमतों को नेमतों का शुक्र अदा करने वाले थे, अल्लाह ताला की नेमतों को शुक्र अदा करते थे। अल्लाह ताला ने इनको चुन लिया और इनको सीधा रास्ता दिखा दिया। इसी तरह हज़रत अय्यूब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी अलैहिस्सलाम का भी आपको पता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो थे उनके बारे में भी आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने उनको किस कदर आज़माया, जिस्मानी बीमारी उनको दी, उनके माल मवेशी उनसे जो है वो ख़त्म हो गए, दूर हो गए, माली तौर पर बदनी तौर पर हर तरह अल्लाह ताला ने उनको आज़माया, लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला को जो है सब्र का दामन न छोड़ा और शुक्र अदा किया हर हाल में, तो अल्लाह ताला ने उनको नेमुल अब्द यानी अच्छा बंदा करार दिया। तो देखें पैगम्बरों ने भी बहुत बहुत ज़्यादा आजमाइशें और मसाइब को जो है वो फ़ेस किया है, उनका सामना किया है, लेकिन उन्होंने हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया है और कभी ना शुक्र नहीं किया। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चाहते ये थे कि क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ, इस कदर अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करते थे, इस कदर अल्लाह ताला की जो है वो इबादत करते थे। तो हमारे लिए भी ये आ, हासिल है एंड है कि हमें भी चाहिए कि हम अगर अल्लाह ताला का महबूब बंदा बनना चाहते हैं तो हम अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करें, उसके एहसानात को जो है वो समझें और उस, उस जो भी अल्लाह ताला ने हम हमारे ऊपर अहकामात नाज़िल किए हैं हमें चाहिए कि हम जो है उस पर मुकम्मल तौर पर अमल करें ताकि हम दुनिया और आखिरत में सुरखरू हों और हम अल्लाह ताला की जो है वो रज़ा और उसकी मदद हासिल कर सकें। स्टूडेंट्स, सवाल नंबर तीन हमारा यहाँ पर इख्तिताम पज़ीर होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में इस चैप्टर का आखिरी जो सवाल है उसके साथ मैं हाज़िर होंगी। मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, उम्मीद करती हूँ आपको ये सब कुछ अच्छे तरीके से समझ आया होगा और आप इसे समझें, इस पर अमल भी करें। ना सिर्फ ये कि आप इसे पढ़ने की हद तक जानें और समझें, बल्कि आप अमली तौर पर भी इसे अपनी ज़िंदगी में लाएँ कि कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम हो, जो भी आपको अल्लाह ताला की तरफ से मिले, कोई भी चीज़ हो, आप उसे एहसान समझें, आप उसका शुक्र अदा करें कि देखिए वो नेमत आपके पास है, हो सकता है वो किसी दूसरे के पास ना हो। तो मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।